कि यहां मेट्रो रेल से समंदित किसी भी वीडियो को सबसे पहले देखने के लिए रेलवे लाइप एलपी चैनल को सबस्क्राइब कि दिये साथ में स्वेयर करना मत बूलिए हलो दोस्त रेलवे एलपी साइको परिच्छा का वीडियो नमबर 12 है और यहां बात करेंगे एप्टूट टेस्ट यानि अभिरूची परिच्छा का तो कुछ लोगों का सवाल आएगा कि यह तो हमारा सिलेबस में नहीं है एलपी का जो RDSO का वेपसाइट है उस पर यह नहीं दिखा रहा है एलपी के लिए तो दोस्त यह SM के लिए होता है DMRC का होता है LMRC का होता है और जितने भी NMRC यानि जितने भी मेट्रो है सारे में यह टेस्ट होता है अब ध्यान देने वाली बात यह है कि एलपी के साइको में अगर थोड़ी सी पैटर्न चेंज हो गई तो जिसे लोग बोलते हैं बैटरी टेस्ट नमबर फाइब हो सकता है यह F2 टेस्ट दे दिया जाए कि कॉमन में यह दिया हुआ है तो हमें क्या करना है कि जितने भी हम सारे टेस्ट कर रहे हैं तो इसको क्यों नहीं कर लें साथ में इसको टेस्ट की संक्या हम कम कर लेंगे लेकिन इसको भी लेते चलते हैं क्योंकि अगर यह प्रस्ण में आ गया हमारे यानि साइको टेस्ट में आ गये तो हम ऐसा ना कि ब करार रखना है तो कॉमेंट बॉक्स में जरूर लिख दीजिएगा कि इसको हम छोड़ देंगे लेकिन मेरा परपस यही है कि सारे टेस्ट से हम वरिनेस हो जाएं कि हमें पता हो जाए कि यह टेस्ट अभी दिया हुआ है जिसमें से हमारे लिए आ सकता है और बाकी अगर अगर प्रस्ण की संख्या कम हो गाई यानि 18-20 प्रस्ण हो जाएंगे तो टाइम आपको 5-6 मिनट हो जाएंगे तो इस रेशियो में आपको टाइम भी डिबाइड हो जाएगा लेकिन अस्टेंडर इसका टाइम है 10 मिनट 36 प्रस्ण तो चलिए इसको शुरू करते हैं तो इसमें आप लोगों को मैं सबसे पहले बता देता हूं इस टाइप के प्रस्ण में कोई एंसर गलत नहीं कोई सही नहीं लेकिन आपकी सोच यानि एप्टिटूड का कहने का मतलब है आपकी अभिरुची आपकी इंटरेस्ट किसमें है उसी के इधार से एक एंसर सेट रहता है और वो सबसे बेस्ट एंसर को एक एंसर बना लिया जाता है उसमें आपको परखा जाता है कि आप अस्टेंडर फॉर्मेट के आसपास कितने हैं समझ सकते हैं इस बात को क्योंकि ये इसका प्रस्ण का कोई भी ऑप्षन 123 में से कोई भी गलत नहीं होता सारे लगबग लगबग सही होता है लेकिन सबसे अच्छा है उसको जबाब देना है समझ चुके होंगे आप तो चलिए सुरू करते है पहला प्रस्णिया पर है मैं पीता जी के कहने पर अधीक पढ़ाई करने लगता हूं तो एक रिली टिक बात है कि घर में आप रहते हैं तो आपको कोई कहता है तो पढ़ाई सुरू कर देंगे तो लोग कहेगा कि हां ध्यान दिजिएगा ये बच्चों का काम है और आप हो चुके हैं बढ़ो यानि आपकी एज 18 साल से उपर हो चुकी है कहने का मतलब कि आपको सेल्फ होना चाहिए इस एटिटूड का या एप्टिटूड टेस्ट का यही मकसद है कि आपकी घ्यान लेना तो ध्यान दिजिएगा कहने पे इसका मतलब ही है कि आप अपने आप न तो समझ चुके होंगे इस पूरे प्रस्ण का यही कंसेप्ट होता है कि आपको एक अस्टेंडर से प्रस्ण पूछा जाएगा तो यहां ध्यान दिजिएगा इका राइट एंसर नहीं है मैं पिता जी के कहने पे अधिक पढ़ाई नहीं अपने आप अधिक पढ़ाई करता हूं सही उसके बाद मैं पसंद करता हूँ तो कुछ लोग कहते हैं YouTube कोई कहते हैं अच्छी पिल्में कोई कहता अच्छी किताबे पढ़ना और इसमें से कोई भी गलत नहीं है कोई भी नहीं कहा सकता कि ये तीनों चीज कोई काम गलत है लेकिन आप क्या करने गये हैं? साइको देने और साइको में किसकी पढ़ाई होती है आपकी एजुकेशन की बात होती है फिल्म और यूटुब एजुकेशन से डाइरेक्ट बिलॉंग नहीं करता अज एस्टेंडर तो अच्छी किताबे पढ़ना आपका राइट एंसर होना चाहिए तो हो सकता है यह समझ रहे होंगे बाते को जो समझ गए वो पोजिटिव ठिंकिंग नहीं समझे तो अभी थोड़े यह और वीडियो का इंतिजार करिए और अपनी नेगेटिविटी भाटाने की कोसिस किजिए उसके बाद आगे चलते हैं प्रसंग क्या थिरी है जिसमें करा है मैं हमेशा अच्छा चाहता हूँ सबसे पहले तो यहां देश का है समंधी का और खुद का तो कोई कहेगा नहीं समंधी या देश का कहेगा राइट एंसर यहां पर आपका है देश का मैं सबसे पहले देश की भलाई चाहता हूँ उसके बाद चार नमर प्रस्न जब भी कोई मुझसे जूटी जनकारी देता है तो क्या होते हैं जी मैं बहुत गुसा हो जाता हूँ मैं परसान हो जाता हूँ मैं भी जूट बोल देता हूँ आप बताएं कौन से करते हैं आप हमें लगता है सब लोग सब करते हैं लेकिन कोई option में तो बताएं कि मैं क्या करता हूं तो ध्यान दीजिएगा यहां तीनों प्रस्ण का कोई गलत एंसर नहीं है सारा एंसर सही है लेकिन सही देना है यहां देखिए बात को समझिए कोई मुझसे जूटी जनकारी देता है मतलब आप समझ सकते हैं कि जूट बोल रहा है किलियर है कोई डाउट नहीं है कि जूट बोल रहा है तो मैं भी उससे घुसा हो जाता हूं उसका right answer है अगर इसमें कुछ चुपा हुआ रहता जूट देने की कोशिस करता है तब आप ध्यान दिजिएगा बदल जाएगा sentence तो यहां बोला है कि जूटी जनकारी देता है कनफर्म है तो मैं भी उससे घुसा हो जाता हूं हमारा right answer उसके बाद आगले में हम चलेंगे पांच नमबर प्रस्ण है जिसमें बोला है मैं दूसरे की भावनाओं का समान करता हूं मतलब इज़त करता हूं हमेशा कभी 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 नहीं तो यह सब लोग ज से मैं किसी परिच्छा से पहले answer की डूनता हूं, cut up जानता हूं, अच्छी से तयारी करता हूं तो हमें लगता है सबसे पहले लोग cut up डूनते हैं, तयारी बाद में करते हैं फिर answer की डून लेते हैं कि answer की मिल जाए और नहीं तो PDF मिल जाए, PDF बहुत लोग डूनते हैं तो आपके जो एकजाम में परफॉर्म की है उसका होता है तो यहाँ देख सकते हैं मैं किसी भी परिच्छा से पहले अच्छी तरह से तैयारी करता हूं right answer है अच्छा व्यक्ति और अच्छे वरकर अच्छे इंजिनियर की काम है तो अच्छी तरह से सुचता हूं यह काम कैसा है तो राइट एंसर आपका पहला हो जाएगा उसके बाद है आटवा यूटूब पे गंदे कॉमेंट पढ़कर मैं समय बेतीत कर लेता हूं यानि इंज्व आटवा इंज्व कर रहा हूं इसका एंसर आप बता दिजिएगा उसके बाद नो नबर प्रस्ण है मैं दीन के अपेच्छा रात में अधिक एकागर महसूस करता हूं तो कर आए कभी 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 नहीं हां तो confusion नहीं होना चाहिए रात में हमेशा सांती होती है और आपक इस काम में लगे रहते हैं वो अलग चीज है तो यहां राइट एंसर आपका 3 है हाँ 9 का 3 और 8 का एंसर जुरूर दिदिएगा मैं नहीं बताने वाला हूं उसका बाद 10 नंबर प्रस्ण है एक अच्छे खिलाडी के घायल यानि थोड़ा घायल होने पे खेल को जारी रखना चाहिए इस एप टू टेस्ट का मतलब ही है कि डिफरेंट डिफरेंट फिल्ड से अलग अलग प्रस्ण आपको पूचा जाए देख सकते हैं अभी तक 10 प्रस्ण में कितने सारे फिल्ड को कभर कर लिया तो यहां पर का रहा है हां क्योंकि वो देश के लिए खेलता है थोड की 100% नहीं देगा और इसके ज़्यादा घायल अवस्था बढ़ने की चांस होती है तो द्यान दीजेगा इस सवास्था में खेलना उप्योगी नहीं है तो राइट एंसर यहां पे नहीं होगा कुछ लोग बोलेंगे कि देश के लिए है खेलना चाहिए तो द्यान करता हूं विबेक से काम करता हूं यानि समझदारी से काम करता हूं तो राइट एंसर क्या है अपनी विबेक से अपनी सूजबूज को लगा कर समय पे काम करता हूं कठीन समय मतलब विपरित समय जैसे कई बार क्या होता है आपका रिजल्ट में नाम नहीं आया तो लोग सो सोच है कि अगले में घम करेंगे अच्छा तो विवेक से काम करता हूं या और विकार्ज कर सकता हूं तो यहां द्यान दिजे राइट एंसर आपका थ्री है उसके बाद हमारे पास अगला सवाल है बारा नंबर बारा नंबर आप देख सकते हैं जिसमें करा अधी मैं सेर होता समझ सकते हैं सेर क्या होता है बाग सेर टाइगर जो आप कहले जंगली हमारा भारत का इंडियन सेर भी कह सकते हैं तो क्या करते हैं घांस खाता मांस खाता फल काता अब ध्यान दिजेगा इस प्रस्न को आपको रिजनिंग पूछ दिया तो सेर क्या खाता है मांस तो आभी स जिखाते है राइट एंसर टू है उसके बाद तेरा नमबर प्रस्ण है मुझे बड़ो की सला मुझे अपने बुजूर्गो या बड़ो की सला कैसी लगती है तो कुछ लोग करें पसंद आते हैं पसंद नहीं आती है बीचीतर लगती है बहुत उटपटांग होता है हमारी ज कि बात करते हैं वो अपने जैसा हमें बनाना चाहते हैं तो बोलिए इसमें राइट एंसर क्या है तो यहां पर द्यान लेता है पसंद आती है राइट एंसर है पोजेटिव ठिंकिंग पसंद आती है चौदा नमबर है भगवान उसी की मदद करते हैं जो अपनी मदद स्व करता है तो राइट एंसर यहां पर हाँ नहीं या मौलुम नहीं कौन सा होना चाहिए तूठ ध्यान दिजैगा जो अपनी मदद करता है वो अपने आप में कपेवल होता है तो राइट एंसर यह वन होगा हाँ उसके बाद हमारे पास 15 नबर सवाल है 15 नबर सवाल है टीचर को हरताल नहीं करना चाहिए इससे छात्रों की पढ़ाई बादित होती है कौन सा एंसर राइट है बता दिजिएगा तो राइट एंसर में आप देखे तो हाँ है नहीं है मालूम नहीं कौन सा राइट एंसर होगा कि टीचर को हरताल नहीं करना चाहिए तो इस तेप के प्रस्ण में द्याव में साध्यवाद दीजिएगा क्योंकि इससे किसी की भी प्रभावित हो रही है पढ़ाई प्रभावित हो रही है बच्चों की छात्रों की तो यहां राइट एंसर हाँ है 16 नमबर प्रस्ण है मैं दुकान पर निव लेको की किताब जरूर देखता हूँ द्यान दिजिएगा आप अ स्टुडेंट है और निव लेको की किताब जरूर देखता हूँ इसका positive thinking क्या होगा कभी नहीं कभी कभी हमेशा तो positive क्या है हमेशा हमेशा देखता हूँ चाहे अब कितनी दिर देखते हैं वो आपकी मर्जी लेकिन यहां पर राइट एंसर हमेशा होगा उसके बाद 17 नमबर है जिसमें कह रहा है कि group discussion यानि आपस में बरतलाब सभी लोगों के साथ से मुझे बहुत फैदा होता है तो यहां पर रहा है नहीं हाँ कुछ नहीं कह सकता कुछ लोग कते हैं वेकार की time based होता है कुछ लोग कते हैं कि नहीं हमें फैदा होता है कुछ कर रहे हैं कि मुझे पता ही नहीं चलता कि फैदा हुआ या नहीं हुआ तो वही जबाब यहां आपसे पूछा जा रहा है तो ध्यान दिजेगा इसका पॉजेटिव एंसर है हाँ ग्रूप डिस्किसन से हमें बहुत फैदा होता है उसके बाद हमारे पास 16 नमर सवाल है मैं अपने करजालाई की समस्या का निस्पादन यानी समाप्ति करता हूँ घर पे दोस्तों के रास्ते में आते जाते करजालाई में करता हूँ अब कुछ लोग काते हैं कि मेनती बेक्ती होता है जो अपनी ओफिस का काम कर जाला मतलब समझ सकते हैं और ओफिस का काम घर पे भी कर सकते हैं यानि इतनी बीजी सीडूल है कि घर पे भी कर सकते हैं यह भी राइट एंसर है कुछ लोग आते हैं टेन में बैठा हूं बस में बैठा हूं रास्ते में इसको निप्टा लेता हूं कुछ लोग आते हैं कर गषाले पही कर लेता हूं तो डुराइट एंसर आपको बताना है बहुत कठीन परस्ट हो जाता है और यहां समय आपको पास दस सेकंड यानी थीश च्छा-तीस परश्ट को करने लिए 10 मिनिट आपको टाइम दिया हुआ है और एक परसंड पर अपको जाधा से ज्यादा 20 से ज्यादा टाइम नहीं देना है उसी टाइम में आपको इसका डिसीजन लेना है तो ध्यान दीजिएगा ये करजाला में ही करता हूं जहां की काम वहीं समापती घर की काम घर में ऑफिस की काम ऑफिस में राइट एंसर है उसके बाद 19 नंबर है मुझे नफरत है जूट से गरीबों से सचाई से अब ध्यान दीजिएगा यहां भी एक और आपके पास आगया प्रस्न गरीब से नफरत सचाई से नफरत जूट से नफरत तो यहां जूट से नफरत राइट इंसर बनेगा आपके लिए जूट से नफरत है कोई जूट बोल रहा है उससे थ बेरोजगारी दूर करता, बीजली की इस्तिती सुदारता, अस्पताल खुलता, देखें तीनों काम बहुत जरूरी है, कोई ऐसा काम नहीं है, यह आपका हेल्थ है, यह आपकी लाइफ कहा है, और तीसरा आपका भी जीवन रेखा से जूड़ा हुआ है, तीनों महत पूर्ण है, लेकिन सबसे महत पूर्ण है, बेरोजगारी दूर करना, आज की समस्या और टॉपिक है, तो राइट एंसर आपका होगा, यहाँ पर बीज का ए, उसके बाद कह रहा है, मैं अपनी असफलता से बीचलित हो जाता हूँ, निरास हो जाता हूँ, और अधिक मेहनत करने ध्यान दीजेगा, हमें नराज नहीं होना है, हमें और भी अधिक मेहनत करना है, अभी और भी एक्जामे है, और भी एक्जाम क्या है, यही का एक्जाम आ रहा है, एसम का फिर से आएगा, और भी पोस्टे आएगी, कुछ लोग के लिए, तो ध्यान दीजेगा, अभी ऑप ग्रसित व्यक्ति से अस्पताल में मिलने जाता हूँ, इसमें एक उधारन ऐसा दिया हुआ है, बीमारी से ग्रसित व्यक्ति और अस्पताल, दोनों चीज को आप ध्यान दीजिएगा, तो यहां का रहा है लाल सक पहनकर, सफेद कपड़े पहनकर, काला कपड़े पहनकर, तो रोगी पे आपके आपके उपर थोड़ी सी दिस्प्रेंशन नहीं हो, नॉर्मल कंडिशन हो, बाकी तो सारे एलाउ है, कोई नहीं कहेगा कि यह नहीं पेहनना है, लेकिन इहां पूछा जा रहा है, मिलने जाता हूँ, राइट एंसर है, सफेद कप्रे पहन कर, उसके बाद हम बारत में इंटरनेट का उप्योग तेजी से बढ़ रहा है, एक और फिल्ड चेंज हुआ, आपका कॉम्णिकेशन नेटवर्क संचार सिस्टम आ गया, तो मालूम नहीं, हाँ, नहीं, कुछ लोग कहेंगे इंटरनेट पहले ज्यादा यूज हो रहा था, कुछ कहेंगे आपका उधारन है कि नेटवर्क का यूज और इंटरनेट का यूज बढ़ रहा है, उसके बाद है 24 नमबर सफलता के लिए मेहनत जरूरी है, कह रहा है हाँ, नहीं, कभी कभी, तो सिंपल से सवाल है, सफलता बीना मेहनत के नहीं मिल सकती, तो राइट एंसर हाँ है, 25 लंबा कौन सा है, गीता लंबा है मोहन से, लेकिन गनेश से चोटा है, तो गनेश सबसे बड़ा है, तो मोहन सबसे चोटा है, राइट एंसर 2, उसके बाद हमारे पास सब लोग कहेंगे हमारे तरीके से ही है हमें सब जगह की अच्छा लगता है घर का खाना सिहत के लिए अच्छा है होटल का खाना टेस्ट के लिए अच्छा है और अपने हाथ का बनाया हुआ खाना दोनों के लिए अच्छा है अब किसकी सवाल बताए तो ध्यान दिजेगा घ अगर RPA exam में मेरे दोस्त का selection हो गया SI या constable में तो मुझे सफलता जानकर क्या होता है खुशी होती है, दूख होता है, इर्षिया होती है कि मेरा नहीं हुआ उसका हो गया तो यहार आइट एंसर हमें से positive में है, खुशी होती है क्योंकि selected candidate always मेहनत के करके वो select हुआ है तो हमारे लिए भी अच्छा है और हमें भी हमारा दोस्त होने के नाते हमें खुशी हो रहा है उसके बाद 28 नमबर प्रस्ण है, मैं सडक के बाहीं तरब चलता या चलती हूँ तो यह rule है और rule को follow करना हमेसा positive ही होता चाहिए तो हमेसा चलता हूँ, बाकी की बात ही नहीं करेंगे क्योंकि यह तो rule है उसके बाद 30 नमबर प्रस्ण है, सरल के बिलोम का बिलोम क्या है सरल का उल्टा और उसका उल्टा क्या है तो सरल का उल्टा कठीन, कठीन का उल्टा असान, right answer 3 है तो समझ सकते हैं इस ताइब के प्रस्ण को तो 30 का उनसर आपको मिल गया, असान उसके बाद क्रीशी में बेग्यानिक पदित्ती करने से क्या होता है, खर्च अधिक होता है, पैदावार कम होता है खर्च कम और पैदावार जादा होता है, यानि उत्पादन जादा होता है तो कर सकते हैं, right answer 3 है क्योंकि बेग्यानिक पदित्ती आपको अच्छे तरीके से कम खर्च में अधिक उत्पादन के लिए जाना जाता है, right answer 3 है 32 नमबर प्रशन आपके पास है, मैं कनून का विरोध करता हूँ ये भी रूल है, तो रूल को आप कैसे फ़लो करेंगे तो पहले में हमने बोल दिया था कि हमेशा सड़क के बाए तरफ चलता हूँ लेकिन वो पोजेटिव था, ये नेगेटिव है मैं कनून का विरोध करता हूँ, कभी नहीं ध्यान दिजिएगा, इस टाइप के आपको अटिटूड को संपल से समझ जाना है, विरोध है, नहीं करता हूँ नेगेटिव है, तो रूल का नेगेटिव, right answer नहीं करता हूँ वो बताना है, पकिस्तान, सिरलंका और अमेरिका है, तो ध्यान दिजिएगा है, रूपिया भारत की केरेंसी है, तो डॉलर अमेरिका की केरेंसी है, राइट एंसर, C है, इसी तरह से उसके बाद हमारे पास सवाल नंबर 34, 35, 36 तो 34 नंबर सवाल है, एक दोस्त ने मुझे दोखा दिया, अब मैं भी उससे दोखा दूँगा, नाता तोड़ लूँगा, गलती का एसास करवाँगा, बोलता है, मैं भी उसको ऐसा ही दोखा दूँगा, जैसा हमें दिया है, लेकिन दूजरा का रहा है कि उससे हम अब बा हमस्या का समधान है, इन तीनों में से, इसके अलावा भी आपके पास हो सकता है, लेकिन यहाँ पे तीन उप्सन है, उसमें से सही राइट एंसर, गलती का एसास कराना, उसके बाद 35 नंबर सवाल है, लोक तंत्र में सभी को भोट मरत पूर्ण है, कुछ लोग कहेंगे पूरी सी पॉजेटिव से नेगेटिव थुंकिंग है, पूरी तरह से पॉजेटिव है हमेशा, क्योंकि भोट देना सब की जरूरी और महत्पूर्ण भी है, और जरूरी भी है, तो राइट एंसर आपके 3 हो गया, उसके बाद 36 नंबर प्रस्ण है, सूर्ज की परकर्मा प पॉजेटिव सोचना है, आपका एंसर आराम से हो जागा, बहुत कठीन प्रस्ण नहीं होते हैं, लेकिन सबसे ज़्यादा कंडिडेट इसी में फेल होते हैं, ये भी आप ध्यान दिजिएगा, क्योंकि आज के डेट में सोच और वीचार, हम अस्टेंडर से कितना करिएगा, उतना आपसे यहां गलतियां होगी, और प्रस्ण बहुत है, सारे सही है, सारे ओप्सन सही है, कोई ओप्सन गलत नहीं है, तो इसको आपको ध्यान में रखने होता है, इस टाइप के आपको कंसेप्ट में, तो चलिए एक प्रस्ण आठ नंबर रह गया था, मैं बेत्तित कर लेता हूँ, तो राइट एंसर यहां पर मेरा है, थिरी है, अगर कुछ और होगा तजरू बताइएगा, तो इस वीडियो में हमने अभी बात किया, 36 प्रस्ण का जो एप्टिटूड यानि अभीरूची परिच्छा से आता है, ASM, DMRC, LMRC, NMRC और LP साइको म में प्रोभूएबल, पूरी तरह से सिलेबस में नहीं दिया हुआ है, RTSO का, हो सकता है कि जब कॉम्बाइन दिया हुआ है, वहां पर यह दिया हुआ है, और पिछली बार का जो रियंट आया था, हैधराबाद का, हमने सिकंद्राबाद का देखा था, सिकंद्राबाद में जो सबसे ज़्यादा लोग टेस्ट में फेल हुए थे टेस्ट नमबर फाइब था और टेस्ट नमबर फाइब सायद एप्टी टूट टेस्ट का ही पिछली बार था इसलिए मैंने इस वीडियो प्लेकर आया हूँ अगर आप चाहते हैं कि इस एप्टी टूट को खतम करें त जिसके लिए आपकी कॉमेंट देखेंगे कितनी लोग क्या करते हैं थैंक्यू धन्यवाद